हंड्रेड डेज ऑफ कोड में आपका दोबारा से स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Modules के बारे में और pip क्या होता है इसके बारे में। Modules बेसिकली दूसरों का कोड बोरो करने में इस्तेमाल होता है, यानी कि आप लोग किसी और के द्वारा लिखे गए कोड को अपने Python प्रोग्राम में यूज कर सकते हो Modules की सहायता से। Modules दो तरह के होते हैं, एक बिल्ट इन मॉड्यूल होते हैं हमारे पास और एक हमारे पास एक्सटर्नल Modules होते हैं जिनको इंस्टॉल किया जाता है pip की सहायता से। एक्सटर्नल Modules वो कोड होता है जो कि लोगों ने लिखा होता है और वो चाहते हैं कि आप उनके कोड को अपने Python प्रोग्राम में यूज कर सको। कुछ ऐसा समझ लो कि ये फोन में इस्तेमाल कर रहा हूं और इस फोन के अंदर क्या चल रहा है, किस तरह से काम कर रहा है, ये मुझे नहीं मालूम, उसके बाद भी मैं इस फोन को इस्तेमाल कर पा रहा हूं। ये एक तरह से मेरे लिए एक्सटर्नल मॉड्यूल है, मुझे नहीं मालूम कि इसकी इंप्लीमेंटेशन क्या है, लेकिन मैं इसको यूज कर पा रहा हूं। Built in module on the other hand कुछ ऐसे Modules होते हैं जो कि Python programming लैंग्वेज के साथ शिप होते हैं, यानी कि आपको एक्सटर्नली इंस्टॉल करने की उन्हें जरूरत नहीं है। Modules को हम लोग प्रयोग में लेते हैं क्योंकि हर बेसिक चीज को हम स्क्रैच से कोड नहीं करना चाहेंगे। अगर आप लोग एक बड़े मशीन लर्निंग प्रोग्राम में काम कर रहे हो, आप लोग कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बना रहे हो, लेट अस से एक सेल्फ ड्राइविंग कार, तो आप नहीं चाहोगे कि आप 10 नंबर्स का एवरेज निकालने का प्रोग्राम लिखो या फिर आप लोग 10 नंबर्स का ज्योमेट्रिक मीन निकालने का प्रोग्राम दोबारा से लिखो। इसमें ह्यूमन एरर आ सकता है। ये जो कोड होता है जो कि Modules के अंदर लिखा हुआ होता है वो वेल टेस्टेड होता है, एक्सपर्ट्स के द्वारा लिखा हुआ होता है, और क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इसको यूज कर लिया होता है इसलिए इसमें एरर के चांसेस भी बहुत कम होते हैं। अब अगर आप लोग चाहो तो स्क्रैच से प्रोग्राम लिख तो सकते हो अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, लेकिन आप लोग अगर Modules का इस्तेमाल करोगे तो टाइम बचेगा, एफर्ट्स बचेंगे और आप लोग एक किसी बड़ी चीज पर काम कर पाओगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और हम लोग इंस्टॉल करेंगे कुछ Modules को और देखेंगे कि ये सारी चीजें किस तरह से काम करती हैं। Let's get started. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अपनी Day 3 की Repl को खोल लेता हूँ यहाँ पर जल्दी से, और यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा ये वीडियो जो कि मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट अभी क्योंकि ये वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं हुआ इसलिए इसको मैं साइड में रख देता हूँ। आप लोग को यहाँ पर वीडियो देखने को मिलेगा, बाय the way बता दूँ। और उसी के साथ साथ मैं इसको कुछ इस तरह से एडजस्ट करूँगा, आप लोग देखो इसको अपनी तरह अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। मैं जल्दी से आप लोग को बताना चाहता हूँ कि Modules क्या होते हैं Python के अंदर। देखो, जब भी आप लोग Python programming language के अंदर कोई भी कोड लिखते हो तो आप उसको दो तरह से लिख सकते हो, या तो आप उस कोड को खुद से लिख रहे हो या फिर आप लोग हेल्प ले सकते हो Modules की। अगर आपने अपने कंप्यूटर में Python को इंस्टॉल किया है और आप अपने टर्मिनल में जाते हो और आप लोग लिखते हो pip, तो आप लोगों को एक यूटिलिटी देखने को मिलेगी। अब क्योंकि मैं मैक में हूँ इसलिए मेरे में pip 3 काम करेगा। अगर आप लोग लिनक्स में या मैक में हैं तो pip 3 काम करेगा, विंडोज़ में pip काम करता है। बट आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जैसे मैंने pip 3 लिखा, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मुझे देखने को मिल गई। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ pip 3 install pandas, अब आप लोग को जानने की ज़रूरत नहीं है pandas क्या होता है, मैं क्या लिख रहा हूँ। तो आप लोग देखो यहाँ पर लिख कर आ रहा है कलेक्टिंग pandas, ये डाउनलोड कर रहा है 1.1 एमबीपीएस से एक पैकेज को। लेट मी एक्सप्लेन कि यहाँ पर क्या चल रहा है। जब मैं लिखता हूँ pip install pandas, तब मैं कमांड देता हूँ अपने pip को कि मुझे पैंडास नाम का पैकेज इंस्टॉल करना है। अब पैंडास क्या है? ये एक डेटा एनालिसिस की लाइब्रेरी है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। But let me tell you कि आप लोग बहुत सारे modules इसी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखो पैंडास मैंने इस्तेमाल कर लिया है। अब ये बिल्ट इन modules और एक्सटर्नल modules को समझाने का एक बहुत अच्छी एनालॉजी आपको बताता हूँ। जब आप छोटे थे तो आपकी मम्मी आप लोगों को सामान लेने के लिए भेजा करती थी और वो आपसे कहती थी कि यार जाके दूध ले आओ, जाके दही ले आओ, या फिर ब्रेड ले आओ, मक्खन ले आओ, और जो भी सामान आप घर पर ला के रख देते थे वो आपके घर पर उपलब्ध होता था। तो आप बेसिकली पैकेज मैनेजर होते थे अपने घर के, जो भी सामान चाहिए होता था उपयुक्त जगह से लाकर घर पे रख दिया करते थे। उसी तरह से pip एक पैकेज मैनेजर होता है, जो भी चीज़ चाहिए होती है वो इंटरनेट से लाकर आपके python इंटरप्रेटर में इंस्टॉल कर देता है। फॉर एग्जाम्पल पैंडास को भी इसने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया, जैसे कि आप देख सकते हो। अब मैं पैंडास को इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन क्या हर चीज़ को लाने की ज़रूरत पड़ती है? अगर आपको रेफ्रिजरेटर की ज़रूरत है तो ऑलमोस्ट हर घर में रेफ्रिजरेटर होता है और रेफ्रिजरेटर को बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। वो एक तरह से एक बिल्ट इन मॉड्यूल है, आपके घर में मौजूद है। हर घर में एक सुई होती है, सुई धागा होता है, हर घर में चम्मच होता है, हर घर में प्लेट होती है। तो ये सारे बिल्ट इन modules हैं, हर घर में मिल ही जाते हैं, तो हर बार बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसी तरह से बिल्ट इन मॉड्यूल और एक्सटर्नल modules काम करते हैं। तो जो भी मॉड्यूल हमें इंस्टॉल करना होता है हम pip की सहायता से इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसके बाद अगर मैं यहाँ पर python 3 लिखूँ और अगर आप विंडोज़ में तो python लिखें तो आपको python 3.11 कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। मैं ज़रा सा इसको जूम कर लेता हूँ। हाँ अब ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ इंपोर्ट पैंडास तो आप देखो अब एरर मुझे देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखूँ इंपोर्ट sklearn तो मुझे एरर देखने को मिलेगा, module not found error, no module named sklearn। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये मॉड्यूल मेरे कंप्यूटर में मौजूद नहीं था। अब आप लोग टेंशन मत लेना बिल्कुल भी कि यार ये सब क्या चीज़ें लिखी जा रही हैं, आपको समझ में नहीं आएगा, मुझे मालूम है। जस्ट मैं आप लोग की अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ कि modules को किस तरह से ग्रैब किया जाता है। तो मैं python की Repl से बाहर आऊँगा, एग्जिट लिखूंगा। अब अगर मैं sklearn को इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो मैं लिखूंगा pip three install scikit learn। अब पैकेज जब मैं यूज़ करता हूँ तो sklearn लिखूंगा, बट मैं scikit learn के नाम से इसको इंस्टॉल करूंगा। तो आप देख सकते हो ये इंस्टॉल हो रहा है और काफ़ी अच्छी स्पीड से इंस्टॉल हो रहा है। और अब इसके बाद अगर मैं python 3 लिख के इंपोर्ट sklearn करूंगा तब मेरा काम हो जाएगा। अब ये कुछ डिपेंडेंसीज को इसकी इंस्टॉल कर रहा है जो कि शायद थोड़ा टाइम ले सकती हैं। sklearn क्या है? मशीन लर्निंग की एक लाइब्रेरी है। क्या हम अभी इस्तेमाल कर रहे हैं? Not just yet, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ sklearn तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा machine learning library in Python। करेंगे यार, सब कुछ करेंगे, धमाका मचाएंगे, आप टेंशन मत लो। अभी बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि यार काफ़ी स्लो चल रहा है, काफ़ी ये सारी चीज़ें तो हमें मालूम है। उन लोगों से कुछ दिन के बाद मिलता हूँ मैं और डिफिकल्टी लेवल जब थोड़ा सा बढ़ेगा और अंडरस्टैंडिंग रहेगी, ये इस बात की गारंटी आप स्टेप बाय स्टेप सारे दिन फॉलो करो मुझे। यहाँ पर अब मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ, ये जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा और मैं इसके बाद जैसे ही python 3 लिखूंगा, मैं आपको इंपोर्ट sklearn दिखाना चाहता हूँ कि जो इंपोर्ट sklearn है वो यहाँ पर काम करेगा। आप देखो इंपोर्ट एसकेलर्न करूँगा, काम करेगा, नहीं नहीं आएगा एरर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको एग्जिट कर दूंगा। अब ये जो चीज़ है जो कि हम Python 3 लिखकर यहाँ पर आ, देख पा रहे हैं, ये Repl है Python की, R E P L. R E P L का मतलब होता है रीड इवैल्यूएट प्रिंट लूप, ठीक है। हम इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम प्रॉपर प्रोग्राम्स लिखेंगे और Python स्क्रिप्ट्स लिखकर जो है हम उसको एग्जीक्यूट करेंगे। और इसके लिए मैं Replit का इस्तेमाल कर रहा हूँ। क्या आप इसको बिना Replit के कर सकते हो? एब्सोल्युटली it's possible, but मैं Replit का इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि Replit काफ़ी कन्वीनियंट है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक मेन डॉट पी वाई नाम से जो फाइल बनी हुई है इसको बनाऊंगा और इसका जो आउटपुट है ना, ये कंसोल, इसको मैं यहाँ पर ले जाऊँगा। आप देख रहे हो जैसे मैं इसको ड्रैग करके यहाँ पर छोड़ता हूँ तो यहाँ मुझे अब आउटपुट देखने को मिलेगा। आप लोगों को मेरा वीडियो भी यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि आप लोगों के लिए सुपर कन्वीनियंट होने वाला है यार। तो मेन डॉट पी वाई के अंदर मैं यहाँ पर सिंपली क्या लिखूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा इंपोर्ट पैंडास। और Replit की सबसे अच्छी बात पता है क्या है, जैसे मैं इसको रन करूंगा ये डिटेक्ट कर लेगा कि भाई पैंडास तो है ही नहीं, तो ये ऑटोमेटिकली इसको इंस्टॉल कर देगा। तो आप कंफ्यूज मत होना कि यार एरर क्यों नहीं आया। एरर इसलिए नहीं आया क्योंकि Replit ने आपकी कन्वीनियंस के लिए इसको देखो इंस्टॉल करना शुरू भी कर दिया। Replit चाहता है कि आप लोग जब प्रोग्रामिंग कर रहे हो तो आपको कन्वीनियंस रहे, लेकिन कॉन्सेप्ट्स आना आपको ज़रूरी है। अगर आप लोग यहाँ चलाओगे तो एरर वगैरह देखने को मिलेंगे आपको, जैसे कि मैंने आप लोग को दिखाए। लेकिन Replit में आप देखो इसने पैंडास ऑटोमेटिकली इंस्टॉल करना शुरू कर दिया मेरे लिए, क्योंकि Replit को मालूम है कि पैंडास किया है इंपोर्ट तो डेफिनेटली मैं पैंडास को यूज़ करना चाहता हूँ, तो वाई नॉट ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर दिया जाए उसको, जो कि काफ़ी अच्छी बात लगती है मुझे Replit की। तो ये Python में पैंडास इन्होंने इंस्टॉल कर लिया है। अब मैं मान लो लिखता हूँ यहाँ पर प्रिंट हाई, कुछ इस तरह से लिखता हूँ, और अब मैं रन करूँगा तो इंस्टॉल हो चुका है क्योंकि पैंडास हाई यहाँ पर मुझे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये Replit की खासियत है। अब यहाँ पर आप लोग की कन्वीनियंस के लिए मैंने टेक्स्ट में लिखा हुआ है कि मॉड्यूल कोड लाइब्रेरी की तरह होती है जो कि किसी और ने लिखी है और आप लोग अपने प्रोग्राम में ला सकते हो इंपोर्ट कीवर्ड का इस्तेमाल करके। इसके बारे में और आप लोग को बताऊंगा मैं। बिल्ट इन Modules और एक्सटर्नल Modules, दो तरह के Modules होते हैं। बिल्ट इन Modules वो होते हैं जो कि Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ शिप होते हैं। तो लिखते हैं ज़रा यहाँ पर built in Modules in Python और देखते हैं कि वो कौन-कौन से Modules हैं जो कि बिल्ट इन है Python में, वो कौन से Modules हैं जो मुझे इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है बार-बार। ये देखो यहाँ पर वो सारे Modules की लिस्ट आ गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि हैशलिब नाम का एक मॉड्यूल है, यूज़ करते हैं। चलो इसको इंपोर्ट हैशलिब करके देखते हैं और ये देखते हैं कि जब मैं इंपोर्ट हैशलिब करूँगा तो क्या ये इंस्टॉल होगा। तो आप देखो मैंने जैसे ही इसको रन किया, मैं इसको रन कर रहा हूँ और आप लोग देखो कि ये इंस्टॉल नहीं हुआ, सिंपल हाई लिख कर आ गया। लेकिन ऑन दी अदर हैंड अगर मैं यहाँ पर लिखूँ इंपोर्ट टेंसरफ्लो, आप लोगों को दिखाता हूँ टेंसरफ्लो लिखूंगा तो टेंसरफ्लो इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आप देखो यहाँ पर इसने टेंसरफ्लो को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है, क्योंकि टेंसरफ्लो एक बिल्ट इन मॉड्यूल नहीं है, ये एक एक्सटर्नल मॉड्यूल है जिसको इंटरनेट से डाउनलोड करके लाने की ज़रूरत है, इसलिए इसको लाया जा रहा है, ठीक है। तो एक्सटर्नल Modules लाने पड़ते हैं, जैसे कि आपके घर का सामान है जो कि खत्म हो गया है घर में, वो आपको लाना पड़ता है रोज़ ब रोज़, दूध आपको लाना पड़ता है, लेकिन प्लेट आपको रोज़ नहीं लानी पड़ती है क्योंकि वो आपके घर में, तो प्लेट है बिल्ट इन मॉड्यूल, और जो दूध आप रोज़ लेकर आ रहे हो बाहर से वो क्या है, वो है एक्सटर्नल मॉड्यूल, ठीक है। मज़ा आता है यार।
देखो यहाँ पर pip कमांड किस तरह से यूज़ करना है ये मैंने बताया हुआ है। Pip इंस्टॉल pandas लिखोगे pandas install हो जाएगा। ये बटन आप यूज़ करके कॉपी कर सकते हो कोड को। तो जो भी कोड मैं लिख रहा हूँ ना यहाँ पर, आप कुछ इस तरह से कॉपी करें और इसके बाद इस तरह से पेस्ट कर दें, ठीक है, और आप इसको रन कर पाएंगे। तो pandas में क्या होता है, एक मॉड्यूल है pandas जिसके अंदर रीड सी एस वी फंक्शन होता है। सी एस वी एक्सेल की तरह फाइल होती है, उसको आप रीड कर सकते हैं। बट अभी इस चक्कर में मत पड़ना आप लोग, मैं जस्ट आप लोग को बता रहा हूँ कि इस चीज़ें कैसे काम करती हैं। मैं आने वाले टाइम में डिटेल में आपको एक्सेल वेक्सेल सब रीड करवाऊंगा, तो टेंशन तो लेना मत उसकी गलती से भी आप लोग, ठीक है। अब बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि मुझे कौन सा Python tutorial फॉलो करना चाहिए, तो यार ऑलवेज आप लोग लेटेस्ट वीडियोस को फॉलो करो, लेटेस्ट वीडियोस में धमाका होता है, तो ये अगर आप लोग को लेटेस्ट वीडियो दिख रहा है तो आप इसको फॉलो करो। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि कौन सा वर्जन यूज़ करूँ Python का, तो उन लोगों को भी बता दूँ कि जो लेटेस्ट वर्जन है वो आप लोग यूज़ करो। Repl पर अगर आप लोग आते हो तो आपको उस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। और मैं आप लोग को बता दूँ, as long as it's Python three, Python three point seven, three point one one, three point eight, इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला है, आप लोग के प्रोग्राम्स काम करेंगे। हाँ, लेकिन अगर Python फोर आ जाता है या Python फाइव आ जाता है तो ये वो एक मेजर अपग्रेड हो सकता है, हो सकता है, उसकी भी गारंटी नहीं हो सकता है कि कई चीज़ें सेम रहें Python फोर में भी, तो वो चीज़ भी देखने वाली बात होगी। बट इस चीज़ की टेंशन ही कभी मत लेना कि यार आपको कौन सा Python यूज़ करना है, क्या मैं Python थ्री पॉइंट वन वन की ट्यूटोरियल देख रहा हूँ तो थ्री पॉइंट वन टू यूज़ करके देख सकता हूँ, वन वन के एब्सोल्युटली येस आप देख सकते हो, ठीक है, बेसिक्स सेम रहने वाले हैं। अब जिस तरह से हमारा ये टर्मिनल है ना, उसी तरह Repl में शेल होती है, ठीक है। तो आप लोग शेल में जाकर अगर Python लिखते हो ना तो बिल्कुल वही चीज़ खुल के आ जाएगी। देखो Python थ्री पॉइंट एट पॉइंट one two इसमें इंस्टॉल हो रखा है। तो अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ प्रिंट हेलो, ठीक है, डब्ल्यू नहीं आता है हेलो में, मुझे स्पेलिंग आती है हेलो की, ओके दोस्तों, मैं एंटर मारूंगा, देखो यहाँ पर हेलो लिख कर आ गया, ठीक है। तो ये जो टर्मिनल है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है और जो आपकी आईडी है वो यहाँ पर ब्राउजर में बिल्ड इन है, तो थोड़ा सा आसान हो जाता है। फिर मैं भी यहाँ पर आ जाऊँगा, आपके यहाँ पर नीचे मैं देखने को मिलूंगा आपको यहाँ पर इस, अ, विंडो के अंदर जो कि फ्लोट करेगी, और फिर यहाँ पर मेरे द्वारा लिखा हुआ टेक्स्ट ट्यूटोरियल आपको देखने को मिलेगा। ये मैंने काफ़ी मेहनत डाल के लिखा है, तो पढ़ना ज़रूर, स्किप मत कर देना इसको गलती से भी, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया लर्निंग एक्सपीरियंस आपका होने वाला है। हमारा जो हमारा Python का फर्स्ट ट्यूटोरियल था उसके अंदर हम लोगों ने ऑलमोस्ट तीन लाख व्यूज़ चौबीस घंटे के अंदर अंदर क्रॉस कर लिए, तो काफ़ी ट्रेंडिंग चला था ये वीडियो हमारा। तो आप लोग जो है इसको, अ, ज़रूर एक्सेस करें, Playlist को यहाँ क्लिक करके बुक मार्क करें, यहाँ क्लिक करके इस Playlist को सेव भी करें, आप लोगों को काफ़ी मज़ा आने वाला है। Python एक काफ़ी धमाकेदार programming लैंग्वेज है। यूट्यूब यूज़ करता है Python को, Python को Instagram भी यूज़ करता है, Python को फेसबुक यूज़ करता है। Python को ये सवाल नहीं है कौन यूज़ करता है, बल्कि सवाल ये है कि कौन यूज़ नहीं करता है यार Python को। Python इतनी बढ़िया वर्सेटाइल लैंग्वेज है कि सब लोग, ऑलमोस्ट सारी बड़ी बड़ी कंपनीज Python को यूज़ करती हैं। अब ये तो हमें क्लियर है कि हम लोग प्रोग्रामिंग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम इंसान हैं, एज ह्यूमंस हम कुछ चीज़ें अच्छी करते हैं और एज कंप्यूटर कंप्यूटर कुछ चीज़ अच्छी करता है तो हम कंप्यूटर से वो काम करवाना चाहते हैं जिसमें कंप्यूटर अच्छा है और हम जिसमें अच्छे हैं वो काम तो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कर ही रहे हैं यार। तो उसी लिए हम लोग Python programming language का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आसान है। Day 4 में मुझे ज़रूर मिलना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.